ग्रेसी सिंह का जब भी नाम जुबा पर आता है तो सबसे पहले उनका खिलखिलाता हुआ चेहरा सबसे पहले आ जाता है। सुंदर, प्यारी और मासूम छवि वाली ग्रेसी की मनमोहक मुस्कान उनकी खूबसूरती पर चार चांद लगा देती है। बताते चले कि ग्रेसी ने अपने करियर की शुरुआत 24 साल पहले साल 1999 में आई हुई film हुतुतू से की थी। इस film के निर्देशक गुलजार थे। हालांकि वो film 22 साल पहले आई film lagan से उन्हें कामयाबी मिली थी। lagan film के सफल होते ही ग्रेसी सिंह को एक से बढ़कर एक फिल्मों के ऑफर आने लगे। अरमान, पहली नजर का पहला प्यार, हम आपके दिल में रहते हैं, मिलते हैं चांस बाय चांस, मुस्कान जैसी फिल्में उन्होंने की। हालांकि उनकी दोबारा सफलता डायरेक्टर प्रकाश झा की film गंगा जल से मिली। इस film में वो अजय देवगन के अपोजिट नजर आई थी। ये film बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर निकली। साल 2004 में ग्रेसी को राजकुमार हिरानी द्वारा निर्देशित film मुन्ना भाई एमबीबीएस में देखा गया। इस film में ग्रेसी के अभिनय की बहुत सराहना हुई और film को बहुत पसंद किया गया। संजय दत्त के साथ उनकी जोड़ी काफी पसंद की गई। 2001 से लेकर 2006 तक ग्रेसी का करियर ग्राफ एकदम पीक पर था। हालांकि इसके बाद ग्रेसी ने अपने करियर के लिए जो कदम उठाया वो उन्हें ले डूबा। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार ग्रेसी ने साल 2008 में एक्टर के आर के की film देशद्रोही कर अपने करियर पर कुल्हाड़ी मार दी। इस बात को खुद ग्रेसी कबूल कर चुकी है कि उन्होंने देशद्रोही जैसी film कर अपना करियर बर्बाद कर दिया, क्योंकि उन्होंने ये film अनजाने में कर ली थी, क्योंकि उन्होंने कभी भी अभिनय को अपने जीवन का मिशन नहीं माना। उन्होंने एक बार कहा था कि मेरे मैनेजर जोशी लगातार फोन पर उन्हें प्रोजेक्ट दिलाने की कोशिश करते थे। 2008 में उनका निधन हो जाने के बाद मैंने जो फिल्में की वो खास क्षेत्रीय रही हैं। 2008 में देशद्रोही film में काम करने के बाद उन्हें कोई भी अच्छी मूवी नहीं मिली। अब आलम यह है कि एक साध्वी के रूप में वो जीवन बसर कर रही हैं।